नमस्कार। आज हम कक्षा सात के संस्कृत के पहले पाठ, जिसका नाम है सुभाषितानि, हम इस पाठ के अभ्यास को हल करेंगे। तो चलिए इसके अभ्यास की ओर बढ़ते हैं। इसके पहले प्रश्न में सर्वान श्लोकान सस्वरम गायत, अर्थात पाठ में दिए गए सभी श्लोकों को सुर में गाइए। इसका सीधा सा अर्थ है कि आपको पाठ में दिए गए श्लोकों को याद करना होगा, अर्थात ये कार्य आपको स्वयं करना होगा। आगे बढ़ते हैं। यथा योग्यम श्लोकांशान मेलयत, अर्थात श्लोकों के अंशों को मिलाइए, अर्थात इनका मिलान कीजिए। इसमें जो पहला अंश है वो है धन धान्य प्रयोगेशु, जो कि ख भाग के विद्यायाः संग्रहेषु च के साथ जुड़ा हुआ है। इसी प्रकार दूसरा अंश विस्मयो न ही कर्तव्यः, ये ख भाग के बहुरत्ना वसुंधरा के साथ जुड़ा हुआ है। इसका तीसरा अंश सत्येन धार्यते पृथ्वी, ये ख भाग के सत्येन तपते रवि के साथ जुड़ा हुआ है। इसी प्रकार सद्भिर्विवादम मैत्रीम च, ये ख भाग के एक अंश न सद्भिः किंचिदाचरेत इसके साथ जुड़ा हुआ है। और इसका अंतिम अंश आहारे व्यवहारे च, ये ख भाग के त्यक्त लज्जः सुखी भवेत के साथ जुड़ा हुआ है। इसके बाद है एक पदेन उत्तरत, अर्थात ये छोटे प्रश्न हैं जिनका एक ही पद में उत्तर देना है। पहला प्रश्न है पृथिव्याम कति रत्नानि, अर्थात पृथ्वी पर कितने रत्न पाए जाते हैं। हमने पाठ में पढ़ा था पृथ्वी पर तीन प्रकार के रत्न पाए जाते हैं, तो इसका उत्तर होगा त्रीणि। दूसरा प्रश्न है मूढ़ ही कुत्र रत्न संज्ञा विधीयते, अर्थात मूर्खों के द्वारा कहाँ रत्नों की संज्ञा मान ली जाती है। हमने पाठ में पढ़ा था कि मूर्खों के द्वारा पत्थर के टुकड़ों में ही रत्नों की संज्ञा मान ली जाती है, तो इसका उत्तर होगा पाषाण खंडेशु, अर्थात पत्थर के टुकड़ों में। तीसरा प्रश्न पृथ्वी केन धार्यते, अर्थात पृथ्वी किसके द्वारा धारण की जाती है या किसके द्वारा टिकी हुई है। इसका उत्तर होगा सत्येन, अर्थात सत्य के द्वारा।
चौथा प्रश्न, कई संगतिम कुर्वीत, अर्थात किसकी संगति करनी चाहिए? उत्तर है सद्भिः, अर्थात सज्जनों की। पांचवा प्रश्न है, लोके वशीकृति का, अर्थात संसार में सबसे बड़ा वशीकरण क्या है? इसका उत्तर है क्षमा। इसके बाद अभ्यास का जो चौथा भाग है उसमें रेखांकित पदानि अधिकृत्य प्रश्न निर्माणं कुरुत, अर्थात नीचे दिए गए जो वाक्य हैं उनमें जो रेखांकित पद अर्थात जो अंडरलाइन किए गए हैं उनके आधार पर प्रश्नों का निर्माण करना है। पहले वाक्य में सत्येन को रेखांकित किया गया है, इसका अर्थ है सत्य के द्वारा। तो इसको प्रश्न रूप में बदलने के लिए हम सत्य के द्वारा अर्थात किसके द्वारा इसको संस्कृत में बदलेंगे, जो कि बनेगा केन। इस प्रकार प्रश्न निर्माण हुआ केन वाति वायु। दूसरे वाक्य में सद्भिः एव साहसीत अर्थात सज्जनों का साथ ही करना चाहिए। इसका प्रश्न निर्माण होगा कई एव साहसीत अर्थात किनका साथ करना चाहिए। तीसरा वाक्य वसुंधरा बहुरत्ना भवति अर्थात पृथ्वी अनेक रत्नों वाली है। इसका प्रश्न निर्माण होगा का बहुरत्ना भवति अर्थात कौन अनेक रत्नों वाली है। चौथा वाक्य है विद्यायाः संग्रहेषु त्यक्तलज्जः सुखी भवेत् अर्थात विद्या के संग्रह में लज्जा का त्याग करने वाला सुखी होता है। प्रश्न निर्माण होगा कस्याः संग्रहेषु त्यक्तलज्जः सुखी भवेत् अर्थात किसके संग्रह में लज्जा का त्याग करने वाला सुखी होता है। अंतिम वाक्य है सद्भिः मैत्रीं कुर्वीत अर्थात सज्जनों के साथ मित्रता करनी चाहिए। इसका प्रश्न निर्माण होगा सद्भिः किम कुर्वीत अर्थात सज्जनों के साथ क्या करनी चाहिए। यहाँ एक बात का विशेष ध्यान रखना है कि बनाए गए प्रश्नों के अंत में प्रश्न चिन्ह अवश्य लगाया जाना चाहिए। चलिए अब अभ्यास के बड़े प्रश्नों की ओर बढ़ते हैं। पहला प्रश्न है कुत्र विस्मयः न कर्तव्यः अर्थात कहाँ पर या किन बातों में आश्चर्य नहीं करना चाहिए। इसका उत्तर है दाने तपसी शौर्ये विज्ञाने विनये नये च विस्मयः न कर्तव्यः अर्थात दान में, तपस्या में, वीरता में, विज्ञान में, विनम्रता और नीतियों में हमें आश्चर्य नहीं करना चाहिए।
दूसरा प्रश्न है, पृथिव्याम त्रीणि रत्नानि कानि? अर्थात पृथ्वी पर तीन रत्न कौन कौन से हैं? इसका उत्तर है, पृथिव्याम त्रीणि रत्नानि जलम अन्नम सुभाषितम च सन्ति। अर्थात पृथ्वी पर तीन रत्न जल, अनाज और अच्छे विचार हैं। तीसरा प्रश्न, त्यक्त लज्जः कुत्र सुखी भवेत्? अर्थात लज्जा का त्याग करने वाला कहाँ सुखी होता है? इसका उत्तर है, त्यक्त लज्जः धन धान्य प्रयोगेषु विद्यायाः संग्रहेषु आहार्य व्यवहारे च सुखी भवेत्। अर्थात लज्जा का त्याग करने वाला धन धान्य के प्रयोग में, विद्या के संग्रह में और आहार और व्यवहार में सुखी होता है। अभ्यास के अगले भाग में मंजूषातः पदानि चित्वा लिंगानुसारम लिखत, अर्थात मंजूषा में हेल्प बॉक्स में दिए गए पदों को चुनकर उनके लिंगों के अनुसार लिखना है। अर्थात पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग के शब्दों को छांटकर अलग-अलग लिखा जाना है। इनमें जो पुल्लिंग के शब्द हैं वो हैं सुखी, वहनी और रवि। इसी प्रकार स्त्रीलिंग के शब्दों में वसुंधरा, पृथ्वी और संगतिम, ये स्त्रीलिंग के शब्द हैं। बाकी बचे हुए शब्द अर्थात रत्नानि, सत्येन और अन्नम, ये नपुंसकलिंग के शब्द हैं। अभ्यास के अंतिम भाग में अधोलिखित पदेषु धातवः के सन्ति, अर्थात नीचे लिखे हुए पदों में मूल धातुएं कौन सी हैं? पहला शब्द है करोति। करोति की मूल धातु है क्री। इसी प्रकार पश्य, पश्य की मूल धातु है दृश। अगला शब्द है भवेत। भवेत की मूल धातु है भू। और अंतिम शब्द है तिष्ठति। तिष्ठति की मूल धातु है स्था। तो ये था कक्षा सात की संस्कृत के पहले पाठ का अभ्यास। आशा है आपको ये अभ्यास अच्छे से समझ में आ गया होगा। धन्यवाद।